हम Chapter 8 शुरू करें इसके पहले मैं आपको दो बातें बता दूं। नंबर वन, अगर आप मेरी राय मानोगे तो मेरे हिसाब से ये सबसे इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, बिकॉज फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जो एनालिसिस होता है, ठीक है, वो एक कोर होता है किसी भी इक्विटी रिसर्च का, किसी भी फाइनेंशियल रिसर्च का, कंपनी रिसर्च का। एंड आप तब तक फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस नहीं कर सकते जब तक आप true nature of financial statement ना समझो, उसको ढंग से समझो नहीं तब तक आप नहीं कर सकते एनालिसिस। नंबर टू इज, जो लोग नॉन finance बैकग्राउंड से हैं, बिलीव मी, आप लोगों के लिए संजीवनी बूटी जैसा साबित होगा ये सेशन, ये पूरा Chapter 8। The reason is I am covering everything from scratch. जो लोग ऑलरेडी अकाउंट्स में प्रोफेशनल डिग्री ले चुके हैं, सीए हैं, सीएफए हैं, आप चाहो तो स्किप कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको पहले भी बोला, I am here for the last student, ठीक है। बिना किसी देरी के फटाफट शुरू करते हैं। Hi, this is Parth Varman, welcome to the Valuation School channel. फटाफट नीचे जाओ और लाइक ठोक दो एक जल्दी से, ठीक है। चलिए, अगर मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बात करूं तो सामान्यतः अपने को क्या लगता है पता है? सामान्यतः अपने को लगता है कि यार फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब बैलेंस शीट, पी एंड एल और कैश फ्लो स्टेटमेंट, ठीक है। बट उसके अलावा भी दो चीज़ें होती हैं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में होती हैं, हम ये सब समझेंगे, ठीक है। आप ये देखो बस कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट मींस कंपनी की बैलेंस शीट। आपने पहले वर्ड तो सुना ही होगा बैलेंस शीट, आप भले ही समझते ना हो अभी ढंग से, लेकिन सुना तो होगा। तो कंपनी की बैलेंस शीट, कंपनी का P and L, P and L मतलब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उसी को इनकम स्टेटमेंट भी बोलते हैं। कंपनी का कैश फ्लो स्टेटमेंट, जिससे कंपनी के पास कितना कैश आ रहा है और कितना कैश जा रहा है उसकी पोजीशन पता चलती है। नोट्स टू अकाउंट्स, ये अपन बहुत डिटेल में समझेंगे। And statement of changes in share holders equity, कि जो कंपनी के मालिक हैं उन्होंने कंपनी के अंदर कितना नया पैसा डाला और कम कितना नया पैसा, कितना पैसा निकाला ड्यूरिंग द ईयर, ठीक है। इसके ऊपर एक स्टेटमेंट होती है। ये सब अपन प्रैक्टिकली देखेंगे और प्रैक्टिकली समझेंगे, ठीक है। नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, एक बात आप दिमाग में रखना, ठीक है। इसमें बहुत सिंपल सा फंडा है और बहुत सिंपल सा फंडा है, मैं आपको अभी बता देता हूँ। आप जितना बेटर तरीके से ये टर्मिनोलॉजी समझ पाओगे ना, उतनी ज़्यादा अच्छी तरीके से आप नंबर से सेंस बना पाओगे। मतलब अगर आपको पता है एक्चुअल में कि डिप्रिसिएशन क्या होता है, नंबर वन, नंबर टू, कंपनी उसको कैसे अपने अगेंस्ट में, मतलब अपने फेवर में यूज़ कर सकती है प्ले करने के लिए, एंड नंबर थ्री, वो डिप्रिसिएशन तीनों स्टेटमेंट्स में, तीनों स्टेटमेंट मतलब बैलेंस शीट, इनकम स्टेटमेंट और पी एंड एल में कहाँ कहाँ पर हिट करता है, ठीक है, कहाँ कहाँ पर उसकी कनेक्टिविटी होती है। अगर आपने ये चीज़ समझ ली तभी आप डिप्रिसिएशन का प्रॉपर एनालिसिस करके उसका कोई सेंस बना पाओगे। आई होप यहाँ तक आपको बात समझ में आ रही होगी, ठीक है।
नंबर्स की जब मैं बात करता हूँ तो एक बात ध्यान रखिएगा, नंबर जो है ना वो बहुत हद तक मैनिपुलेटेड हो सकते हैं। अच्छा, मैनिपुलेशन का मतलब हम लोगों को लगता है कि फ्रॉड हो गया, राइट। मैनिपुलेशन का मतलब है कि आप कुछ और स्टोरी दिखा रहे हो नंबर से, the number is meant for something and you are displaying it in a such a manner कि वो एक डिसेप्शन और एक इल्यूजन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। It can be done using various assumptions. Accounting में क्या होता है ना, कई जगहों पर मैनेजमेंट के डिस्क्रिशन पे छोड़ दिया जाता है। मैनेजमेंट के डिस्क्रिशन पे मतलब उन्होंने चार मेथड बता दी, अब ये आपके ऊपर है कि आप कौन सी मेथड यूज कर रहे हो, समथिंग लाइक दैट। तो अब मैनेजमेंट का अजम्पशन है कि मेरे लिए कौन सी मेथड बेस्ट बैठेगी। तो अगर मैनेजमेंट से फॉर एग्जांपल प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाना चाहता है तो वो डिप्रिसिएशन कैलकुलेट करने की ऐसी मेथड लेके आएगा जिसमें डिप्रिसिएशन का अमाउंट सबसे कम आएगा, क्योंकि डिप्रिसिएशन एक खर्चा है, तो खर्चे का अमाउंट कम से कम रहना चाहिए जिससे प्रॉफिट इंक्रीज हो जाए। इसी को क्रिएटिव अकाउंटिंग भी बोला जाता है। आपने सुना होगा वर्ड एडजस्टेड एबिटडा, ठीक है, that is a part of creative accounting. अपन समझेंगे आगे एबिटडा के ऊपर भी, ठीक है। चलिए अगर हम आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने पे हमको समझ में आएगा कि अकाउंटिंग पीरियड जब चेंज होते हैं तब भी कंफ्यूजन हो सकता है। लाइक फॉर एग्जाम्पल आप अगर इंडिया में देखोगे तो इंडिया में वरुण बेवरेजेस लिमिटेड है, ठीक है। अब वरुण बेवरेजेस जो है ना, वो जो अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिपोर्ट करता है वो रिपोर्ट करता है जैन टू December, और बाकी सारी दुनिया जो रिपोर्ट करती है जनरली वो रिपोर्ट करती है April टू मार्च। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि finance कंपनीज एक्ट के अंदर, इंडियन कंपनीज एक्ट या कंपनीज एक्ट के अंदर ये आपके ऑप्शन पर है कि आप कैलेंडर ईयर में रिपोर्टिंग दो या फिर फाइनेंशियल ईयर में रिपोर्टिंग दो, ठीक है। It is totally up to you कि आप कब अपने फाइनेंशियल्स बनाते हो। Now you need to understand कि एक वरुण बेवरेजेस है जो जनवरी से December के बीच में फाइनेंशियल बना रहा है, और एक दूसरी कंपनी है से फॉर एग्जांपल मनपसंद बेवरेजेस, अब तो बंद हो गई, पहले थी किसी ज़माने में, ठीक है, फ्रॉड व्रॉड हुआ था कंपनी में बड़ा, ठीक है। तो मनपसंद बेवरेजेस है जो April से मार्च तक दे रही है। अब अगर आप इन दोनों के बैलेंस शीट और पीएनएल को एक साथ मिला के देखने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत डेविएटेड व्यू मिलेगा। कारण बताऊं क्या है? कारण ये है कि ये जो है ना, this is first, this is a seasonal business and दोनों के टेनॉर बिल्कुल अलग हैं, राइट। तो you are trying to compare an orange with apple, ठीक है। आप एक संतरे को एक सेब के साथ कंपेयर करने की कोशिश कर रहे हो, कभी सक्सेसफुल नहीं होगा। वन ऑफ आइटम्स जो हैं वो सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट क्रिएट कर देते हैं। मैं बताता हूँ आपको, मैं शायद आपको दिखाऊंगा ना तो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। मैं खुद को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। One off items significant impact create करता है। वन ऑफ आइटम क्या हो सकता है मैं आपको बता देता हूँ ऐसे ही।
इन्फो एज, ठीक है, ये इन्फो एज है, नौकरी डॉट कॉम वाली कंपनी है। अपन नीचे गए, नीचे गए, नीचे गए, नीचे गए, ठीक है, मैं इधर गया। ये जो आप देख रहे हो, ये एक्सेप्शनल आइटम है ना, ये वाला, ठीक है, मैं खुद को और साइड में कर देता हूँ, एक बार ऊपर कर देता हूँ। ये जो है ना, ये पूरा एक्सेप्शनल आइटम, ये वाली लाइन, ठीक है, ये, ये वन ऑफ आइटम्स हैं। ये ऐसे आइटम्स हैं जो हर कभी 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 होते हैं, it's not on a regular basis. आपको ये अमाउंट रेगुलर इसलिए दिख रहा है अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, बिकॉज ये हर साल अलग-अलग नेचर का हो रहा है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बताता हूँ, एक क्वेस्ट कॉर्प करके there is this consulting company, अगर हम उसका सेम ये ओपन करते हैं, अदर इनकम में जाते हैं तो you can see this, can you see the dent, can you see the dent of 600 crore rupees in March 2020, right? This is one off item. ये क्या हुआ था ये समझेंगे अपन, ठीक है। इन्होंने क्या करा, गुडविल को इम्पेयर करा था, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं अगर आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है तो इट्स एब्सोल्युटली फाइन, बट मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि ये इस नेचर का खर्चा होता है। तो उसने क्या करा पता है, पिछले साल तक जो कंपनी प्रॉफिट में थी वो सिर्फ एक खर्चे के कारण नुकसान में आ गई, समझ रहे हो, और फिर अगले साल वो खर्चा नहीं था तो फिर से प्रॉफिट में आ गई, देखो रिकवर कर गई वो। Are you getting my point? समझ में आ रहा है आप लोगों को? वन ऑफ एक्सपेंसेस जो है ना वो बहुत सिग्निफिकेंट इंपैक्ट कर सकते हैं प्रॉफिट को। वो अब जब मैंने बोला इंपैक्ट कर सकते हैं तो that impact can be positive impact also, it can be a negative impact also, दोनों तरह से इंपैक्ट हो सकता है, ठीक है। चलिए, आपको एक चीज और ध्यान रखनी है कि consistency is something which for which a investor you know should look for. ये NISM ने बोला है डेफिनेटली कंसिस्टेंसी तो होनी चाहिए किसी भी बिजनेस में, हम देखते ही हैं। सर कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है एक बार बता दो। देखो भाई कंसिस्टेंसी का ये मतलब है, ठीक है। अगर मैं नेस्ले, नेस्ले का खोलता हूँ, this is a very good website, मैं अब प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ इसका, but it is something which is free, right. Screener एक ऐसी वेबसाइट है जो फ्री है, तो आप अभी क्विकली, क्योंकि आप बहुत अभी बेसिक स्टेज में ही हो, ठीक है, तो आई डोंट वांट कि आप कोई बहुत ज़्यादा यू नो इन्वेस्ट करो। चलिए तो अपन आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कंसिस्टेंसी किसको बोलते हैं। देखिए क्या ये कंसिस्टेंसी होती है क्या कि सेल्स December 2011 में 7,500 थी और हर साल उसके बाद ऑलमोस्ट बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, द कंसिस्टेंट, राइट। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए हर साल प्रॉफिट बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। नेट प्रॉफिट देखिए, हर साल प्रॉफिट बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। 900 करोड़ रुपए से शुरू हुआ था नेट प्रॉफिट, बढ़ते बढ़ते 3000 करोड़ रुपए तक पहुंच गए। This is something which is consistent, right. Consistency यहां से मिलेगी। देखो आप सेल्स ग्रोथ, 10 साल की सेल्स ग्रोथ देखोगे तो हर साल 7% से ग्रो करा है, पिछले 5 साल की देखोगे तो हर साल 11% से ग्रो करा है, पिछले 3 साल का सेल्स देखोगे तो हर साल 11% से ग्रो करा है, ठीक है। और ट्रेलिंग 12 मंथ मतलब पिछले 12 महीने, आज से पिछले 12 महीने में 15% की ग्रोथ आई है, समझ रहे हो आप। तो ये आपको कंसिस्टेंट मिलेगा। जहां पर जिस कंपनी की ग्रोथ कंसिस्टेंट रहती है उस कंपनी का स्टॉक प्राइस भी कंसिस्टेंट अमाउंट में ग्रो होता है। आप समझ रहे हो, 10 साल का सी ए जी आर दिया है 17%, मजाक होता है क्या? 17% का C A G R. Are you getting my point? क्या चीज़ समझ में आ रही है आपको? ठीक है, चलिए, जब मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करता हूं, और ये थोड़ा ध्यान से समझना कंसेप्ट है ना, जब भी मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करता हूं तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट दो तरीके के हो सकते हैं। एक होता है स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एक आप पढ़ोगे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो पहले तो मेरे को ये समझा दो कि इन दोनों में फ़र्क क्या होता है, तो उसके पहले आप एक कंसेप्ट समझो, ठीक है। समझो ये जो है ये मुकेश भाई है, मुकेश भाई को मिला रिलायंस इंडस्ट्रीज। मुकेश भाई होशियार थे, तेल का धंधा मुकेश भाई का बहुत बढ़िया चल रहा था। थोड़े टाइम बाद कुछ गड़बड़ हुई तेल के बिजनेस में। मुकेश भाई भी समझदार थे, मुकेश भाई को पता था अपने तीन तीन बच्चे, अपने को उनको पास ऑन करना है। तो मुकेश भाई ने क्या करा पता है, मुकेश भाई ने लेफ्ट राइट सेंटर कंपनियां खरीदना शुरू कर दी। जैसे मुकेश भाई ने कौन कौन सी कंपनी खरीदी, तो मुकेश भाई ने हैमले खरीदा, ठीक है, मुकेश भाई ने बिग बाज़ार खरीदा, ठीक है, मुकेश भाई ने मिल्क बास्केट खरीदा। ऐसे करते करते मुकेश भाई ने बहुत सारी कंपनीज खरीद दी। अब क्या होता है ना, अब क्योंकि ये मुकेश भाई की कंपनी है, मुकेश भाई की मतलब रिलायंस इंडस्ट्रीज की कंपनी है भाई, और आप हो यहां पर रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर होल्डर। जब मैं बोल रहा हूं कि मुकेश भाई की कंपनी, तो आपने मेरे को रोका, बोले एक मिनट, ये कंपनी मुकेश भाई की नहीं है, ये कंपनी तो मेरी भी है। तो बोले आपकी कैसे? बोले भाई मैं रिलायंस का शेयर होल्डर हूं और ये कंपनी जो है ये मुकेश भाई ने अपनी जेब से थोड़ा ना खरीदी है, ये तो रिलायंस ने खरीदी है ना।
तो ये तो मेरी कंपनी ने अपने पैसे से खरीदी है। बोले हाँ यार बात तो सही है। तो इसका मतलब ये है कि जो रिलायंस इंडस्ट्री है, समझिएगा, उसको अगर मैं बोल देता हूं कि Reliance Industry is a parent company, कि रिलायंस इंडस्ट्रीज पेरेंट कंपनी है और ये जो है ये सब्सिडरी कंपनी है, सब्सिडियरी कंपनी है, ठीक है, सब्सिडरी मतलब मेरे सबॉर्डिनेट हैं। तो जो पेरेंट कंपनी का शेयर होल्डर होगा उसको जानने का अधिकार है कि नहीं है कि तुम जो मेरे पैसे से दूसरे धंधे खरीद रहे हो वो धंधे कैसे ऑपरेट कर रहे हैं। तो आपके पास भले ही रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर हो, बट रिलायंस इंडस्ट्रीज ने आपके कंपनी के पैसे से ही हैमले खरीदा है ना, कंपनी के पैसे से ही मिल्क बास्केट करके यूनिट खरीदी है, कंपनी के पैसे से मुंबई इंडियंस खरीदा है, रिलायंस स्पोर्ट्स, कंपनी के पैसे से टीवी मीडिया 18 खरीदा है, टीवी 18 लिख दो उसको इधर, समझ रहे हो आप। तो आपको जानना जरूरी है। बोले हाँ यार बात तो सही है। तो बोले सरकार कुछ करो इसका। तो सरकार ने बोला चलो एक काम करते हैं, आज के बाद कोई भी पेरेंट कंपनी जो होगी ना उसको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट दो तरीकों से बताने पड़ेंगे जनता को। बोले कौन से दो तरीकों से? एक तो आपको बताना पड़ेगा सिर्फ आपका, ठीक है, जो नाम है ना, जो कंपनी के शेयर खरीद रहे हैं, बेच, बेच रहे हैं मार्केट में, एक तो आप सिर्फ उसका बता दो, और दूसरा आप बताओगे मेरे को आपका plus milk basket plus Hamley plus TV 18 plus Mumbai Indian. तो बोले इन सब का जोड़ के बताना है क्या? तो बोले हाँ, इन सब की अलग अलग मत देना मेरे को, मेरे को सबकी एक साथ दे दे, कंसोलिडेट कर दे इनको। तो बोले यार ऐसे तो मैं परेशान हो जाऊंगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने बोला, बोले मेरी तो 800 से ज़्यादा सब्सिडरी कंपनीज है, समझ रहे हो, से फॉर एग्जाम्पल, होता भी है, कोई बहुत बड़ी बात थोड़ा ना, इतनी बड़ी कंपनी चला रहे, छोटी छोटी चीज़ों के लिए कंपनी खोल देते हैं। तो बोले से फॉर एग्जाम्पल मेरी तो, हाँ, तो बोले खोली किसने 800 कंपनीज, आप ही ने खोली है ना, तो आप ही कंसोलिडेट करोगे। बोले वो आपका काम है। Are you getting my point? अगर मैं आपको इसको एक्चुअल में, अच्छा एक लॉजिकल बात है, अगर कोई ऐसी कंपनी है जिसकी कोई सब्सिडरी कंपनी नहीं है तो वहां पर आपको कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखने मिलेगा क्या? कभी भी, कभी नहीं देखने मिलेगा। वहां तो स्टैंड अलोन ही मिलेगा ना, क्योंकि उसके, उसके ओनरशिप में कोई दूसरी कंपनी एलिजिबल है ही नहीं कि वो खुद को कंसोलिडेट कर पाए। क्योंकि हर कंपनी जिसके अंदर आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसका आप कंसोलिडेट नहीं करोगे। You need to understand this. जिस भी कंपनी में आपका कंट्रोलिंग स्टेक है, जिस भी कंपनी में आप 50% से ज़्यादा इन्वेस्ट करते हो, सिर्फ उन्हीं कंपनीज के अं-, उन्हीं कंपनीज के अकाउंट को आप खुद के साथ कंसोलिडेट करोगे। ठीक है, क्या लॉजिक बिल्कुल बेसिक समझ में आ रहा है? मैं आपको इसका प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ यहाँ करके। ठीक है, अपन कोई भी एक कंपनी लेते हैं, नेस्ले मत लीजिए, कोई भी दूसरी कंपनी ले लीजिए, से फॉर एग्जाम्पल।
मैंने ले लिया Varun beverages limited for example, ठीक है। अपन नीचे आते हैं, नीचे आते हैं, नीचे आते हैं, ये इसकी एनुअल रिपोर्ट है, ये एनुअल रिपोर्ट ओपन करते हैं। हाँ जी, तो ये हमारा वरुण बेवरेजेस लिमिटेड का एनुअल रिपोर्ट ओपन हुआ है। आप देखोगे तो शुरुआत में नोटिस होता है और यहाँ से एनुअल रिपोर्ट है। अपन यहाँ पर डालते हैं टोटल असेट्स करके सर्च करते हैं तो ये सीधे आपको बैलेंस शीट पे लेके जाएगा। अब आप देख रहे हो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, consolidated balance sheet. Getting my point? समझ में आ रहा है आपको? दिख रहा है लिखा हुआ स्टैंड अलोन बैलेंस शीट, राइट। तो वरुण बेवरेजेस की कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट अलग है, स्टैंड अलोन बैलेंस शीट अलग है। स्टैंड अलोन बैलेंस शीट देखोगे तो सिर्फ जो वरुण बेवरेजेस के इंडिया ऑपरेशंस हैं उनकी बात होगी। अगर आप कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट देखोगे तो वरुण बेवरेजेस की जो दूसरी सब्सिडरी कंपनीज हैं जो अलग-अलग कंट्रीज में लोकेटेड है, आप उनकी बात करोगे, राइट। क्या ये सब लोगों को समझ में आया? बिल्कुल नॉर्मल तरीके से, इसमें कुछ ऐसा बात ही नहीं थी कि आप लोग you know you are unable to get it. चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। अब मेरे को ये समझना है कि यार अगर बैलेंस शीट की मैं बात करता हूँ ना, तो बैलेंस शीट होती क्या है? तो कंपनी की जो बैलेंस शीट है ना, वो कंपनी की बैलेंस शीट आपको कंपनी का फाइनेंशियल पोजीशन समझाने में मदद करती है। फाइनेंशियल पोजीशन मतलब आप समझना, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल देके समझाऊंगा आपको, बहुत ही सिंपल सा, ठीक है, कोई लफड़ेबाजी नहीं, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल। आप समझ लो आपके पापा का बिजनेस है छोटा सा, क्या बिजनेस है? किराने की दुकान है या सुपर मार्ट है छोटा सा, ठीक है। आपके पापा आए, बोले यार चिंटू एक काम कर, मेरे को बता अपने पास क्या क्या असेट्स हैं और क्या क्या लाइबिलिटीज़ हैं। बोले पापा असेट और लाइबिलिटी मतलब? बोले मतलब ये बेटा कि अगर आज मैं ये धंधा बेच देता हूँ, ठीक है, या इसका सारा सामान जो अपने अधिकार में है जिसको अपन बेच सकते हैं, ठीक है, वो कौन कौन सा है वो बता दे, अपने को किन किन लोगों से पैसा लेना है मेरे को वो बता दे, और अपने को किन किन लोगों का चुकारा करना है वो बता दे, ठीक है। तो आपने क्या बोला? बोले देखो पापा सबसे पहले तो ये बिल्डिंग, ये जो शॉप है ये अपनी है। तो बोले हाँ ठीक है, वो लिख दिया। बोले फिर पापा जो फर्नीचर बना है पूरा ये अपना है, तो बोले हाँ ये लिख दिया। बोले फिर पापा जी देखो ये ट्रॉलियाँ व्रॉलियाँ दिख रही है आपको, हाँ बोले ये लिख दी। बोले फिर ये देख रहे हो पूरा माल भरा हुआ है किराने का आपका, बोले हाँ ये भी लिख दिया, इन्वेंट्री बोलते हैं उसको, तो बोले हाँ ये भी लिख दिया। बोले फिर याद है आपको वो आपकी जो एक रेड कलर की बुक है जिसमें अपने पुराने कस्टमर्स जो हैं वो उधार करके जाते हैं, तो बोले उसमें भी अपने को डेढ़ लाख रुपया भी लोगों से लेना बाकी है, तो बोले हाँ डेढ़ लाख रुपये ये भी लिख दिया। बोले अपने को देना किन किन लोगों को है, तो बोले पापा बैंक का लोन चल रहा है एक करोड़ रुपए, बोले वो देना है, आ, फिर आ, राजू अंकल को पैसा <laughs> देना है वो देना है, ठीक है। इस तरह का करके आपने आपके पापा ने कागज पे एक चिट्ठी बना दी। उससे आपके पापा को क्या पता चला पता है? आपके पापा को पता चला कि अगर आज मैं अगर आज मैं सारी की सारी असेट बेच के सारा पैसा चुकता कर दूं जो भी मेरे को चुकारा करना है, तो मैं घर कितना पैसा लेके जा सकता हूं एज अ मालिक।
वो जो चिट्ठी बनाई गई है ना, that is nothing but that's the balance sheet, वही बैलेंस शीट है। बैलेंस शीट ने आपके पापा को उनकी फाइनेंशियल पोजीशन बता दी, ठीक है, कि उनकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। ये चीज़ बैलेंस शीट ने बताई कि फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, and that too at a particular point of time. यानी आपके पापा ने जो चिट्ठी बनाई है ना, उस चिट्ठी में अगर मान लो ये आता है कि सारी एसेट बेच के अगर सारी लाइबिलिटीज आप चुका रहे हो, ठीक है, सारी एसेट बेच के सारी लाइबिलिटीज चुका रहे हो, तो आपको सत्तर लाख रुपए मिल रहा है, तो सत्तर लाख रुपए आज मिलेगा, समझ रहे हो आप। वो सत्तर लाख रुपए जो आप घर लेके जा सकते हो, आज लेके जा सकते हो। तीन महीने बाद माहौल बदल जाएगा पूरा। क्यों माहौल बदल जाएगा? इन्वेंट्री कम ज़्यादा हो जाएगी, समझ रहे हो आप। बैंक का लोन कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो फाइनेंशियल पोजीशन बताता है कि एक कंपनी के पास कितनी असेट्स हैं और कितनी लाइबिलिटीज़ हैं, कितनी चीज़ ऐसी हैं जो उसकी ओनरशिप में है, ओनरशिप में मतलब उसका उस पर अधिकार है, और कौन सी ऐसी चीज़ है लाइबिलिटीज़ है जो उसको चुकानी है। समझ रहे हो आप मेरी बात? Are you getting my point? At a particular point of time. इसीलिए आप देखोगे ना तो बैलेंस शीट जो होता है वो या तो एज ऑन डेट होता है या एज एट डेट बोलते हैं, या तो एज ऑन डेट बोलेंगे या एज एट डेट बोलेंगे, ठीक है। बैलेंस शीट की आप अगर बेसिक इक्वेशन समझोगे तो बैलेंस शीट की बेसिक इक्वेशन होगी कि जो असेट है वो असेट हमेशा बराबर होता है लाइबिलिटीज प्लस इक्विटी के। इक्विटी का मतलब क्या होता है? इक्विटी का मतलब हमेशा समझ के चलना मालिक का पैसा। इक्विटी मतलब मालिक का पैसा, कि मालिक ने कितना पैसा डाला है कंपनी के अंदर, that is equity. Now please understand, ये इसको याद करने की जरूरत नहीं है, समझना। कंपनी को एक बड़ी फैक्ट्री बनानी है, ठीक है, ये फैक्ट्री है भाई कंपनी की। कंपनी फैक्ट्री बनाने का पैसा कहाँ से लेके आएगी, समझिए। कुछ पैसा तो भाई मालिक ही देगा ना। कंपनी को अगर फैक्ट्री बनानी है तो पैसा तो मालिक को देना पड़ेगा, तो कुछ पैसा तो मालिक का है कंपनी के पास, और कुछ पैसा कंपनी ने लोन ले लिया बैंक से, ठीक है, हैट पहना दो इसको। कुछ पैसा कंपनी ने लोन ले लिया बैंक से, तो बात तो बराबर है ना। कंपनी के पास आज जितनी भी असेट है वो असेट कहाँ से बनी है? या तो वो मालिक का पैसा है या फिर वो पैसा कंपनी ने बाहर से लोन लेके तो असेट बनाई है। आप बोलोगे कि सर प्रॉफिट भी तो यूज करा होगा कंपनी ने असेट, अरे तो प्रॉफिट भी तो मालिक का ही है, धंधा ही मालिक का है पूरा, तो प्रॉफिट भी तो मालिक का ही है। आई होप ये समझ में आ रहा होगा। बिलीव मी यार, ये तो बहुत ही बेसिक है, ठीक है, और मैं बहुत आसान तरीके से आपको समझा रहा हूँ। आप एक बार इसको वर्कबुक में जाके गो थ्रू कर लोगे ना, आपको ऐसा केक वॉक जैसा समझ में आएगा, ठीक है। तो फाइनेंशियल बैलेंस शीट मेरे को क्या क्या चीज़ें बताती है। बैलेंस शीट एक तो मेरे को फाइनेंशियल हेल्थ बताती है कंपनी की कि मेरी औकात क्या है, ठीक है। फिर मेरे को ये बताती है कि मेरे पास कैश की लिक्विडिटी कितनी है, मतलब मेरे पास कैश है नहीं है, क्योंकि कैश वहाँ दिखता है, ठीक है। दूसरा आपको क्या बताती है, आपकी सॉल्वेंसी बताती है। सॉल्वेंसी मतलब मेरा दिवालियापन कितना है, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि मेरा दिवालिया निकल जाएगा, मैं बैंक्रप्सी तो नहीं फाइल करने वाला। वो कैसे पता चलेगा? वो ऐसे पता चलेगा जब आपकी कंपनी में डेट बढ़ते ही जा रहा है, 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 इतना ज़्यादा बढ़ गया कि मालिक का पैसा खत्म ही हो गया कंपनी में, पूरे ही डेट है कंपनी के ऊपर, तो कंपनी सॉल्वेंसी की तरफ बढ़ रही है। आप अपनी डेट्स को, आप अपनी बोरोइंग्स को कितनी स्ट्रांगली मैनेज कर पाते हो, ठीक है, वो डिपेंड करेगा कि आपकी सॉल्वेंसी कैसी है, ठीक है। क्या समझ में आ रहा है आपको सब लोगों को? अब देखना, जब भी मैं असेट की बात करता हूँ ना, जब भी मैं असेट की बात करता हूँ तो असेट में कुछ असेट्स ऐसे हैं जो नॉन करंट असेट हैं और कुछ असेट ऐसे हैं जो करंट असेट हैं। आप बोल सकते हो कि सर करंट असेट करंट मारते हैं क्या, इतना लेम जोक ना मैं मारूंगा कभी जीवन में, ना मैं सहन करता हूँ, ठीक है। फालतू की बातें कर रहे भी इधर आगे बढ़ेंगे। करंट असेट का मतलब ये होता है जो आपको ऐसा लग रहा है, समझिए, जो आपको या तो ऐसा लग रहा है या आपको पता है या लीगली आपको पता है कि ये पैसा मेरे पास अगले छः महीने में आ जाएगा, वो मेरी करंट असेट है। ऐसी कोई भी असेट जिसको मैं कैश में कन्वर्ट करा सकता हूं within six months including cash, cash को अलग से इंक्लूड इसलिए करा क्योंकि कैश को कैश में कन्वर्ट नहीं करा सकते। Any asset which can be convertible into cash within six months including cash is current asset. Sorry, within one year, not six months, my mistake. ये नंबर याद रखिएगा, मेरी गलती हो गई, वन ईयर, ठीक है, that is current asset. Any asset which can be convert, which is meant for long term use, उसका जो बेनिफिट आपको मिलेगा वो लंबे समय तक मिलेगा। ये मेरे शब्द ध्यान रखना आप, जो बेनिफिट मिलेगा वो लंबे समय तक मिलेगा, ठीक है, that is current non current asset. आप उसको लंबे समय के लिए लेते हो। हम यहाँ पर देखते हैं एक कंपनी की वरुण बेवरेजेस ओपन कर रखा है, stand alone balance sheet open ही है। अपन देखते हैं उसकी असेट और करंट असेट जो है वो किस तरह से डिवाइडेड है। तो एक असेट को आप देखोगे तो असेट नॉन करंट असेट और करंट असेट में डिवाइडेड है। हम एक एक करके पढ़ के समझते हैं कि एक्चुअल में है क्या, वो चीज़ क्या है।
ठीक है। तो नॉन करंट असेट अगर आप देखते हो तो नॉन करंट असेट का मतलब है property plant and equipment. Property plant and equipment मतलब कंपनी के पास जो लैंड है, कंपनी के पास जो मशीन है, जो इक्विपमेंट है, ठीक है, जो भी फैक्ट्री है, वो सब कितने की है, वो सब इतने मिलियन रुपीस की है, ठीक है। लेकिन सर वो सब की डिटेल मेरे को कहाँ मिलेगी? तो तेरे को वो सब की डिटेल मिलेगी ना नोट्स में, नोट्स नंबर फोर है। ये वही नोट्स टू अकाउंट्स है जिसकी अपन बात आगे करेंगे, एग्जैक्टली वही नोट्स टू अकाउंट्स है, समझ रहे हो आप। नोट नंबर फोर ए में अगर जाओगे तो आपको प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट की पूरी कुंडली खुली हुई मिल जाएगी कि कौन कौन सी असेट है, कौन कौन सी लाइबिलिटी है, लैंड है तो कहाँ कहाँ पर है, कहाँ कहाँ पर नहीं है, ठीक है। Capital work in progress, sir ये क्या चीज होती है capital work in progress? Capital work in progress का मतलब ये होता है कि ऐसी बिल्डिंग, समझना, ऐसा प्लांट जो आप बना रहे हो और बैलेंस शीट बनने तक वो पूरा नहीं हुआ है, कमर्शियल यूज में अभी तक आपके आया नहीं है, that is capital work in progress, ठीक है। राइट ऑफ यूज असेट थोड़ा सा एडवांस कंसेप्ट है लीज का। लीज का तो पहले क्या होता था ना, और देखिएगा मैं कोशिश करता हूं आपको समझाने की कि आप आसानी से समझ जाओ। से फॉर एग्जाम्पल पहले अगर मेरे को ये बॉटल किराए पे लेनी है तो मैं क्या करता था कि अरे बॉटल की कीमत है सौ करोड़ रुपए, तो मैंने क्या करा कि मैंने मेरे दोस्त को बोला कि काम कर यार, तू तो मेरे को पाँच करोड़ रुपए पे ये बीस साल की लीज पे दे दे, ठीक है, हर साल तेरे को पाँच पाँच करोड़ रुपए दे दूंगा। क्या आपने ये बॉटल उससे लीज पे ली है या टेक्निकली आपने ये बॉटल लोन पे ले ली है? उससे लोन पे ले ली है ना एक टाइप से, राइट। तो ये ऑफ बैलेंस शीट हो जाती थी। और अब I F R S sixteen के बाद लीज का जो I F R S आया है, इंड ए एस आया है, उसके बाद लीज की अकाउंटिंग बहुत ज़्यादा चेंज हुई है। मैंने एक बार, याद है मुझे, मैंने एबिटडा डिकोडिंग के ऊपर एक वीडियो बनाया था। अगर आप लोगों को लगता है कि लीज के ऊपर, और वो एबिटडा डिकोडिंग का वीडियो ही दो घंटे का गया था, to two and half hour की क्लास थी, हमने एडिट करके उसको डेढ़ घंटे में डाला था यूट्यूब पे। तो अगर लगता है ऐसा कि अपने को एक बहुत डिटेल्ड वीडियो लीज अकाउंटिंग पे बनना चाहिए तो बना देंगे, ठीक है। गुडविल है, गुडविल मिल जाएगी। अदर इंटेंजिबल असेट्स है, अदर इंटेंजिबल असेट मतलब ऐसी एसेट जिसको आप छू नहीं सकते हो, like brand name, like royalty, like trademark. अब ब्रिटानिया का वो डिज़ाइन है, उसका ट्रेडमार्क है, उससे वो पैसा कमा रहा है, तो असेट ऐसी जिसको आप टच थोड़ा ना कर सकते हो, ठीक है। फिर क्या है, फाइनेंशियल असेट्स है, कंपनी ने जो इन्वेस्टमेंट किए हैं, लोन है, कोई दूसरी फाइनेंशियल असेट है, अदर नॉन करंट असेट्स है, ठीक है। फिर करंट असेट्स के अंदर क्या है, करंट असेट मतलब विद इन एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाएगी। इन्वेंट्री है, दुकान का माल किराने का, ठीक है। ट्रेड रिसीवेबल, वो लाल डायरी वाले लोग जिनके ऊपर उधार है। कंपनी का कैश, मैंने बोले थे इंक्लूडिंग कैश, तो कंपनी के गल्ले के अंदर जो पैसा पड़ा हुआ है वो। बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट के अंदर जो पैसा, बैंक बैलेंस जो है मेरा वो। लोन्स मतलब जो लोन मैंने दिए हुए हैं, क्योंकि मेरे एसेट साइड में लिखा है ना ये, तो लोन ग्रांटेड है, लोन टेकन नहीं है, ठीक है।
ऐसा करते करते आप देखोगे तो आपका टोटल असेट का साइड कंप्लीट होता है, ठीक है। डरना नहीं है इससे, इससे डर गए तो रिसर्च नहीं कर पाओगे कभी भी लाइफ में, ध्यान रखना। NISM exam तो आप ऐसे ही पास कर लेते, आपको मेरी सीरीज देखने की भी जरूरत नहीं थी, आपको भी समझ में आ रहा होगा अभी तक, ठीक है। तो कोई बहुत बड़ी बात, मतलब यहाँ माद्दे की बात NISM पास करने में नहीं है, माद्दे की बात यह है कि क्या मैंने जो पढ़ा है मैं उसको एक्चुअल में इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ क्या, ठीक है। क्या मेरे को सम, और इम्प्लीमेंटेशन के पहले क्या मेरे को समझ में भी आया है क्या, that is something which is most important, ठीक है। लाइबिलिटीज में आप देखोगे तो नॉन करंट लाइबिलिटी है और करंट लाइबिलिटी है, बिल्कुल सेम वैसी चीज़ है, समझिए मेरी बात, बिल्कुल सेम वैसी चीज़ है। आप तो यहीं देख लेना, यहीं उड़ा देंगे इसको अपन, समझिए इधर। लाइबिलिटी मतलब मेरे को देना बन रहा है। अगर करंट लाइबिलिटी तो इसका क्या मतलब है कि मुझे पता है कि मुझे अगले एक साल के अंदर देना बन रहा है, तो मेरी करंट लाइबिलिटी है। अगर मुझे एक साल से ज्यादा देना बन रहा है, लंबे समय की लाइबिलिटी, तो मेरी non current liability. Like for example, दुकान बनाने के टाइम पर जो लोन लिया था लैंड खरीदने के लिए और दुकान बनाने के लिए, वो लोन, ठीक है। जो हमारी पिकअप ट्रक है जिससे माल लाते ले जाते हैं उसको लीज पे लिया था, उसकी लाइबिलिटी है, या फिर कोई दूसरी नॉन करंट, इसमें ऐसे ही होता है usually other non current liability के अंदर फिर बाकी सब आ जाएगा। अच्छा सर, करंट लाइबिलिटी के अंदर क्या है? करंट लाइबिलिटी के अंदर आपके पेबल्स हैं। पेबल्स मतलब, पेबल्स का मतलब है भाई कि आपने जो माल लेके आए अपनी दुकान में भरने के लिए, उसका पैसा भी आपको सप्लायर को देना बाकी है। Short term debt, short term debt मतलब दो महीने तीन महीने का कोई डेट ले लिया है, कोई सीसीओडी है जो कभी भी आके मांगने खड़ा हो जाएगा, समझ रहे हो आप, विद इन वन ईयर मांगने खड़ा हो जाएगा पैसा। आपने सीसी लिए, ओडी लिए कंपनी बैंक से, तो ओडी तो डिमांड, डिमांड डिपॉजिट होता है ना, डिमांड बेस्ड ऑन डिमांड होता है ना, कभी भी आके मांग लेगा ना कि भाई ओडी भरो, खत्म करो OD. OD is not a term loan, it is not given for a term. फिर क्या है ये देखना, current portion of long term debt, समझिए current portion of long term debt मतलब भाई देखो, तुमने दुकान बनाने के लिए पांच करोड़ रुपए का लोन लिया, तो ये तो समझ में आता है कि लोन आपको दस साल तक चुकाना है, लेकिन आपके पास ईएमआई शेड्यूल तो है ना। अरे ये जो पांच करोड़ का लोन है ये दस साल तक चुकाना है, समझ में आ रही है बात, लेकिन आपके पास ईएमआई शेड्यूल तो है, आपको पता है ना कि अगले एक साल में कितना लोन इसमें से चुकाना है, ईएमआई बनेगी, और बाकी के नौ साल में कितनी ईएमआई बनेगी। तो this is called as current portion of long term debt. जो मेरी लॉन्ग टर्म डेट है उस, उस डेट में से आने वाली बारह ईएमआई, आप ऐसा समझ लो, ठीक है। डेफर्ड रेवेन्यू समझना, deferred revenue, advance from customers and accrued expense, इसके अंदर यूजुअली स्टूडेंट्स को दिक्कत रहती ही रहती है, रहती ही रहती है, ठीक है। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ डेफर्ड रेवेन्यू सबसे पहले अपन एक एक करके तीनों को समझेंगे तो आपका कंफ्यूजन हमेशा के लिए दूर हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं डेफर्ड रेवेन्यू की बात करूं, तो डेफर्ड रेवेन्यू का मतलब ये है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, कि आपने मान लो आपने नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लिया फाइव इयर्स का, मान लेते हैं ऐसा कि पाँच साल का एक स्पेशल वन टाइम ऑफर था, उसमें आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया और आपने दस हज़ार रुपये दिए नेटफ्लिक्स को पाँच साल के सब्सक्रिप्शन के, ठीक है। अब देखिए आइडियली अगर आप ये देखोगे तो जो टेन थाउजेंड रुपीज़ हैं ये नेटफ्लिक्स के लिए रेवेन्यू तो है, बिल्कुल रेवेन्यू है। और हम अभी खड़े हैं ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, ऐसा मानो आप चार साल हो चुके हैं कोविड आए हुए, किसी को कोई अंदाजा भी नहीं था कि इतनी जल्दी चार साल पूरे हो जाएंगे, लेकिन हो चुके हैं, ठीक है। आप ये देखिए कि आप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में खड़े हो, आपने ट्वेंटी नाइन तक का प्लान ले लिया है, ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन तक का आपने पूरा प्लान ले लिया है। अब नेटफ्लिक्स के लिए रेवेन्यू तो है टेन थाउजेंड, लेकिन क्या नेटफ्लिक्स इस पूरे रेवेन्यू को ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में बुक करना चाहिए क्या नेटफ्लिक्स को? नहीं। क्या उसने अपना ऑब्लिगेशन परफॉर्म कर दिया है क्या? आपने जो दस हजार रुपये उसको दिए, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, आपने जो दस हजार रुपये उसको दिए हैं, क्या उसके अगेंस्ट में उसने सर्विस ऑब्लिगेशन परफॉर्म कर दिया है क्या? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। तो ये क्या माना जाएगा? ये माना जाएगा आपका डेफर्ड रेवेन्यू, ठीक है, ये माना जाएगा आपका डेफर्ड रेवेन्यू। डेफर्ड रेवेन्यू मतलब कि ये जो था ये over a period of five years Netflix को हर साल दो दो हजार रुपए करके बुक करना था अपने इनकम स्टेटमेंट, अपने पी एंड एल में, ना कि एक साथ रखना था। तो आप बोलोगे सर डेफर्ड रेवेन्यू तो समझ में आया कि लाइबिलिटी है, लेकिन डेफर्ड रेवेन्यू में कोई मांगने थोड़ा ना आके खड़ा हो जाएगा। अरे नहीं खड़ा होगा मांगने, हो सकता है कि आपने ऐसा क्लॉज दे दिया हो कि आप कभी भी कैंसिल करा लो सब्सक्रिप्शन, जो बचे हुए पीरियड का अमाउंट है हम रिफंड कर देंगे, ठीक है। और अगर नहीं भी होगा तो you need to understand that is something जो आपका अधिकार नहीं है इसको रखना, जब तक आप अपना ऑब्लिगेशन परफॉर्म ना करो। तो सर ये डेफर्ड रेवेन्यू हुआ समझिए। तो एडवांस फ्रॉम कस्टमर में क्या, क्या मैं दस हजार रुपये को मतलब पहले साल में मैंने दो हजार बुक करे, तो जो बचे हुए आठ हजार है उसको मैं डेफर्ड रेवेन्यू में डालूंगा क्या? बिल्कुल सही है। फिर मैंने सेकेंड ईयर फिर टू थाउजेंड बुक करे, तो क्या सेकेंड ईयर एक कम होके छः हो जाएगा? बिल्कुल सही है। तो सर ये जो छः है इसको मैं डेफर्ड रेवेन्यू क्यों बोल रहा हूँ, इसको एडवांस फ्रॉम कस्टमर भी तो बोल सकते हैं। बिल्कुल बारीक सा फर्क है, आप समझ लोगे अपने आप चमक जाएगा, ठीक है। प्लीज अंडरस्टैंड, बहुत बारीक डिफरेंस है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ जी, तो अब आगे देखते हैं अपन, आगे देखते हैं अपन advance from customer. Advance from customer क्या होता है पता है? एडवांस फ्रॉम कस्टमर पूरा अमाउंट नहीं देता कस्टमर। थर्टी फर्स्ट मार्च को महिंद्रा के पास ठीक है, 700 कार्स का एडवांस बुकिंग अमाउंट पड़ा हुआ है, ठीक है। कितना रुपए बुक करा है लोगों ने? 1 लाख रुपए देके बुक करा है। तो जो 7 करोड़ रुपए महिंद्रा के पास पड़े हुए हैं, ये डेफर्ड रेवेन्यू है या एडवांस फ्रॉम कस्टमर है? सोच के देखिए। डेफर्ड रेवेन्यू तब होता है जब कस्टमर ने पैसा दे दिया और आपने ऑब्लिगेशन परफॉर्म करना पेंडिंग है। यहां पर क्या कस्टमर ने पैसा दे दिया आपको, क्या आप ऑब्लिगेशन परफॉर्म करना पेंडिंग रखो? क्या कस्टमर पूरा पैसा देके गया है आपको? समझ रहे हो कि आप उसको कार डिलीवर नहीं कर रहे हो? मैंने बोला था बहुत बारीक सा डिफरेंस है, ठीक है। थर्ड एक जो आप देखते हो उसको बोलते हैं अक्रूड एक्सपेंस, ठीक है। अक्रूड एक्सपेंस बोल दो, प्रीपेड एक्सपेंस बोल दो, हाँ अक्रूड एक्सपेंस, समझिए मेरी बात। अक्रूड एक्सपेंस का क्या मतलब है? अक्रूड एक्सपेंस का ऐसा मतलब है कि बिजली का बिल आया, ये बचपन से इसको इसी तरीके से समझाया जा रहा है। बिजली का बिल आया, बिजली के बिल की तारीख होती है नेक्स्ट मंथ की फिफ्टींथ भरने की, ठीक है। तो जो मार्च महीने का बिजली का बिल आया है आपका, ये मार्च महीने का बिजली का बिल आया है, आप इसको कब तक भर सकते हो? फिफ्टींथ अप्रैल तक भर सकते हो। तो आप भरोगे क्या पहले? नहीं, आपकी आदत है हमेशा कि आप थर्टींथ को भरते हो। तो ये थर्टी फर्स्ट के दिन ये खर्चा क्या हो गया, ये अक्रू हो गया है, आप इसको बुक कर रहे हो अपनी बैलेंस शीट में, अपने पी एन एल में, लेकिन आप इसको अभी तक डिपॉजिट नहीं किए हो, ठीक है। इसका जो उल्टा वर्जन होता है उसको बोला जाता है प्रीपेड एक्सपेंस। ये है नहीं आपके NISM में, लेकिन आप समझ लीजिए। प्रीपेड एक्सपेंस का क्या मतलब है पता है? कि आपने एडवांस में किसी को पैसा दे रखा है खर्चे करने के लिए, जैसे नेटफ्लिक्स, आपने नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन खरीदा 5 साल का, तो ये आपका प्रीपेड एक्सपेंस हो गया। Are you getting my point? समझ में आ रहा है आप सब लोगों को? बहुत आराम से समझ में आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के अपन देखते हैं कि जो इक्विटी है, इक्विटी का क्या मतलब है। जो लास्ट पोर्शन मेरा बचता है इक्विटी, इक्विटी का मतलब होता है मालिक का पैसा। मैं फिर बता रहा हूं आपको, ठीक है। मालिक का पैसा, मालिक का पैसा मतलब कैसा मालिक का पैसा कि कंपनी ने सारी असेट बेच दी और सारी लाइबिलिटीज पे ऑफ कर दी, जो बचा वो पैसा मालिक का, ठीक है। अब इसके अंदर अगर आप देखोगे तो इसके अलग-अलग नेचर होते हैं। इक्विटी हेड के अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, और ये जो इक्वेशन है ना, इस एग्जैक्ट वही इक्वेशन है। आप असेट को इधर ले आओ और इक्विटी को इधर लेके चले जाओ, बिल्कुल वही आएगा, asset equals to equity plus liability, ठीक है।
शेयर कैपिटल मतलब क्या होता है? शेयर कैपिटल का मतलब ये है कि आपने जो ये शेयर खरीदा आईपीओ में, ठीक है, समझ नहीं, अपन पहले समझ चुके हैं ना एसएमई कंसेप्ट, सिक्योरिटी प्रीमियम का कंसेप्ट, कि आपने ये जो शेयर खरीदा है, ठीक है, ये तो आपने आज खरीदा तो इसकी कीमत दस रुपये, ये शेयर की फेस वैल्यू, इसकी अमाउंट यहाँ लिखा हुआ है दस रुपये, ठीक है, which is face value of share. लेकिन फिर आपने मेरे को ये शेयर हज़ार रुपये में क्यों बेचा? तो नौ सौ नब्बे रुपये आप ज़्यादा किस चीज़ के ले रहे हो? ये नौ सौ नब्बे रुपये हम ज़्यादा ले रहे हैं एज अ शेयर प्रीमियम। क्यों ले रहे हैं पता है? क्योंकि आप तो मालिक आज बने हो, कंपनी तो तीस साल से चल रही है ना। तो आपको क्या लग रहा है दस रुपये दे के आप तीस साल पुरानी कंपनी का सारा प्रॉफिट प्रॉफिट घर लेके जाओगे? नहीं बाबू, समझ रहे हो? क्योंकि अगर आप ये शेयर खरीदते हो और कल कंपनी बिक जाती है तो आपको बराबर का अधिकार मिलेगा ना, तो बराबर का अधिकार तो खरीदो पहले आप। उसको बोला जाता है शेयर प्रीमियम, जो नए शेयर बेचने पे आप शेयर होल्डर से पुराने प्रॉफिट के अगेंस्ट में लेते हो। फिर कंपनी जो पैसा कमाती जाती कमाती जाती है, उसमें से कुछ पैसा कंपनी डिविडेंड के रूप में बांट देती है, जो अपन ने समझा था डिविडेंड पे आउट रेशियो में, और कुछ पैसा कंपनी अपने पास रखती है बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, उसको बोला जाता है रिटेन्ड अर्निंग, उसको जनरल रिजर्व में रखा जाता है। तो ये जो दो अमाउंट रहते हैं ना, ये रहते हैं free to distribute to share holder. Share holders को फ्री डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। फ्री मतलब फ्री में नहीं देना है रे, मतलब ये अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट करा जा सकता है एज अ डिविडेंड। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको अच्छे से? चलो, बैलेंस शीट के कुछ मेट्रिक हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। ठीक है, बैलेंस शीट की क्या मैट्रिक्स है जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो समझिए। टोटल डेट जब होगी तो उसके अंदर शॉर्ट टर्म डेट और लॉन्ग टर्म डेट मौजूद होगा। ठीक है, एक वर्किंग कैपिटल होती है, वर्किंग कैपिटल बोलोगे आप तो current asset minus current liability, समझने इधर। वर्किंग कैपिटल मतलब धंधे में लगी पूंजी, बिल्डिंग बनाने का खर्चा नहीं, धंधे में लगी पूंजी। धंधे में लगी पूंजी कौन सी होगी अपनी सुपरमार्केट के अंदर, सोच के बताइए। मेरी इन्वेंट्री सबसे बड़ा पूंजी है मेरी, है ना, जो मैंने माल भर के रखा है वो मेरी पूंजी अटकी हुई है बिजनेस में। ठीक है, तो मान लो सौ करोड़ की, तो सौ करोड़ के आपके असेट हो गए, इन्वेंट्री हो गई। आपको तीस करोड़ रुपए बाजार से बकाया है, जो आपकी लाल डायरी थी जिसमें आपके दोस्त लेके गए उधार आपसे लेंगे अभी, तो एक सौ तीस करोड़ रुपए की आपकी करंट असेट है। इसके अगेंस्ट में आपको बैंक को कितना रुपया देना है? अस्सी करोड़ रुपए मेरे को बैंक को देना है। तो बोले अच्छा, इसका मतलब ये है कि जो एक सौ तीस करोड़ थे इसको फंड करने के लिए तूने अस्सी करोड़ रुपए बैंक से उठाए थे। तो बोले बिल्कुल सही है, जो माल मैं खरीदा ना ये बैंक के सीसी से खरीदा है, बैंक की ओडी से खरीदा है। तो बोले जो बचे हुए तेरे चालीस करोड़ है वो, बोले वो मेरी वर्किंग कैपिटल है, वो मेरी पूंजी है जो लगी हुई है। समझ में आई आपको बात?
वो मेरी पूंजी है जो लगी हुई है। कोर वर्किंग कैपिटल का मतलब बताऊं क्या होता है? कोर वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है यहां पर क्योंकि करंट असेट के अंदर आप समझिए, करंट असेट के अंदर बहुत सारी चीजें इंक्लूड होती है, कैश भी इंक्लूड हो जाता है, समझिए कैश भी तो आपकी पूंजी है ना जो फंसी हुई है। कोर वर्किंग कैपिटल या इसको operational working capital, operating working capital भी बोलते हैं। उसमें क्या होगा, inventory plus debtors minus payable, क्योंकि कैश जो है ना, cash is a non operating asset. अब ये आपकी, आपकी ड्यूटी है कि आप गूगल करो आज और आप समझो कि कैश कैसे नॉन ऑपरेटिंग एसेट है। I hope आपको ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। यहाँ मैं बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करूँगा। ये जो पर्टिकुलर चैप्टर है ये हाईएस्ट वेटेज रखता है NISM में, और बात हाईएस्ट वेटेज की नहीं है, बात यह है कि मैं आपको प्रॉपर तरीके से सही चीज़ कम्युनिकेट करूं ताकि आपके दिमाग में बिल्कुल फिट बैठ जाए। ठीक है, इतना ही आपसे बोलना था। This is Parth Verma signing off, bye bye.